आज हम वेक्टर्स के कुछ बेसिक कॉंसेप्स को समझने कोशिश करते हैं उसके लिए सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि फिजिकल कॉंटिटीज क्या होती है फिजिकल कॉंटिटीज में वो सब कॉंटिटीज शामिल हैं जिनको आप मयर कर सकते हैं जिनकी आप कॉंटिटी बता सकते हैं इनको कॉंटिफाई कर सकें इसके लिए जिनके आप मिक्दार मालूम कर सकें और फिजिकल कॉंटिटीज की टू बेसिक टाइप्स हैं एक स्केलर्स और वेक्टर्स अब स्केलर्स में वो सब फिजिकल क्वांटिटीज शामिल ने जिनको अपनी कम्प्लीट डिस्क्रिप्शन के लिए एक नंबर और एक यूनित की जरूरत होती है फर एक्जामपल मैं आपसे पूछते हूँ कि किसी भी जगा का पर्टिकलर इलाके का टेम्परेचर क्या है तो आप मुझे बताएं 25 डिग्री सी या मैं आपसे पूछूँ के टाइम क्या हुआ है 330 पीएम फर एक्जामपल तो यह वो क्वांटिटीज हैं जिनको आप डिस्क्राइब करते हैं एक नंबर से और एक यूनिट से और नंबर प्लस यूनिट को हम कहते हैं मैगनिट्यूड दूसरी स्केलर क्वांटिटीज की एक्जामपल में स्पीड शामिल है distance, length, mass, etc यह सब वो क्वांटिटीज हैं जिनको सिरफ एक मैगनिट्यूड चाहिए होता है एक नंबर और एक यूनिट चाहिए होता है completely describe करने के लिए और दूसरी तरफ वेक्टर वो क्वांटिटीज हैं जिनको एक नंबर, एक यूनिट और direction की जरूरत होती है simt की जरूरत होती है, किसी भी वेक्टर को describe करने के लिए आपको यह बताना पड़ता है कि वो किस direction में है, मिसाल की तोर पर यह एक दर्वाजा है अगर मुझे इस पर force लगानी है, तो मेरे पास multiple directions है किसी भी तरफ से मैं इस पर force लगा लूँ, मैं इस तरफ से इस पर force लगा सकती हूँ upwards, downwards, push, pull, etc. बहुत सारी directions है तो अगर मुझे 25 newton, for example, force लगानी है तो मुझे यह भी पताना पड़ेगा कि वो किस direction में है for example, upwards, तो एक number, एक unit जिसको magnitude बोलते हैं, और एक direction तीन चीज़ें completely describe करती हैं एक vector को इसी तरह आप एक जगा से, दूसरी जगा जाएं 25 meters per second के साथ, यह आपकी speed है लेकिन अगर मैं आपसे पूछूँ कि आपकी velocity क्या है तो आपको direction भी देना पड़ेगी, 25 meters per second north, east दूसरी vectors की examples में acceleration है displacement है, जिसमें आप distance with direction बताते हैं और दूसरी examples है vector को graphically हम represent करते हैं एक straight line से और एक arrowhead से यह straight line इसका starting point और ending point किसी भी suitable scale की according यह line जो है यह हमें magnitude of the vector बताती है और यह arrowhead जो है, यह direction स्पेसिफाई करता है सिम्त बताता है vector कि सिम्त में vector वेक्टर यह क्या direction है और लिखने के लिए हम vector को यह board letter में लिखते हैं इसको थोड़ा सा मोटा करके या हम उसके उपर एक arrowhead डालते है या उसके नीचे एक arrowhead डालते है इसको हम कहते हैं representation of vector अब हम देखते हैं कि rectangular coordinate system क्या होता है vectors को हम rectangular coordinate system में show करते हैं और इसको कैसे define करते हैं कि two lines जो एक दूसरे के perpendicular हैं एक दूसरे के साथ 90 का angle बनाती है ठीक है just for the convention reasons हम horizontal line को x axis बोलते हैं और vertical line को y axis बोलते हैं right side पे plus x होता है left side पे minus x होता है upwards plus y है और downwards minus y है so एक vector को the point जहां पर x और y आपस में meet करते हैं इसको हम origin बोलते हैं इस पर 0, 0 x की value 0 और y की value 0 होती है so जब हम vectors को rectangular coordinate system या Cartesian coordinate system पीस का नाम है रिप्रिजेंट करते हैं तो हम vector को origin से start करते हैं इस vector की length length of this line हमें magnitude of the vector देता है और x-axis के साथ anti-clockwise direction में angle theta यह हमें direction देता है angle in anti-clockwise direction with x-axis just for the convention reasons इस line को यह जो line है हम vector की representative line बोलते हैं एक line जो vector को represent कर रही हो इस vector से अगर हम perpendicular draw करें इस point से x-axis पे let's say यहां तक 0 से लेकर यहां तक a units है तो a is x-coordinate of this vector let's say this is a vector a capital a ठीक है मैंने capital मैंने इस point से एक perpendicular draw किया है x-axis पे जिस point पे यह meet करता है let's say वो a है तो 0 से a तक a units आते हैं हमारे पास a x-coordinate of a है इसी तरह अगर मैं इस point से y-axis पे पे पेंडिकुलर draw करूँ और यह point b है तो b would be y-coordinate of a vector a ठीक है so in terms of coordinates अगर हम vector a को describe करें तो हम a a b यह x-coordinate है a का यह y-coordinate है a का a a b यह जो point है this point जिसको मैंने काफी बोल कर दिया है this point is a a b क्योंकि x-axis पे यह a units है और y-axis पे यह b units है इसके हम example लेते हैं एक for example हमारे पास है force force का एक vector है जिसे coordinates है let's say 3, 4 ठीक है तो इसको हम ऐसे plot करते हैं इसकी representative line vector की 0 से लेके x-axis पे 3 units 1, 2, 3 और y-axis पे 4 units 1, 2, 3, 4 यह दो lines आपस में जहां meet करती है यह वो point है f3, 4 इसको अगर हम origin से join करें एक straight line से तो यह हमारे पास force का vector आ जाता है और इसकी direction theta हम x और y coordinate से निकाल सकते हैं जिसके बारे में हम detail में next topic पे बात करेंगे इस तरह की representation को हम कहते हैं के vector को हम rectangular या coordinate या Cartesian coordinate system में describe कर रहे हैं space में जब हम किसी vector को describe करते हैं तो हमें 3 axis चाहिए होते हैं right, left, up, down और inwards और outwards ठीक है तो हम space में describe करने के लिए 3 perpendicular vectors use करते हैं let's say this is the perpendicular vector ये जो vector है ये it's coming outside the screen ठीक है तो ये mutually perpendicular vectors हैं x, y, z space पे जब आप किसी vector को define करते हैं तो फिर उसके लिए 3 coordinates चाहिए होते हैं let's say हमारे पास अगर कोई force है, vector f है तो उसके 3 coordinates होंगे a, b, c a is x coordinate, b is y coordinate and c is z coordinate तो f को हम 3 points से डिस्क्राइब करते हैं a, b, c ये उस वकत है जब हम किसी vector को space में real time में 3D, 3 dimensional में डिस्क्राइब कर रहे हैं तो उसकी representative line जो है for example ये अगर मैं representative line है f की तो ये point f a, b, c होगा अगर ये x, y, z, x, z है और ये origin है अब हम जो properly discuss करेंगे vectors की वो है addition of vectors यनि आपको अगर दो vectors given हो तो उनको आपस में add कैसे करते हैं तो addition of vectors एक simple rule follow करती है जिससे कहते है head to tail rule for example हमारे पस दो vectors है ये a है ये b है और इन दोनों को add करना है हमें a plus b find करना है तो head to tail rule ये कुछ step है first step is के draw representative line of a अब representative line हमने पहले discuss किया के vectors को हम represent करते हैं rectangular और cartesian coordinate system में और जिस line से represent करते हैं वो उनकी representative line होती है so ये x है this is y ये origin है a की representative line वो line है जो a को हम origin से start करके same direction और same length में रखते हैं यहां draw करें ये a so ये representative line of a हमने draw कर ली ठीक है second step है draw b b की representative line ऐसे draw करनी है such that tail of b coincides with head of a ये आपस में coincide करें यहां से रखके आपने b को draw किया ये b है same direction same length ठीक है third step है इसके resultant vector resultant vector वो है जो addition का answer है a plus b resultant vector is the vector joining tail of a and head of b ऐसा vector जो a की tail और b के head को आपस में join करता है ये एक straight line से हम इनको join किया और इसकी direction direction a की tail से b के head की तरफ है ये resultant vector है a plus b ठीक है ऐसा vector जो a की tail को b के head से join करता है वो resultant vector है a plus b और इसकी direction आप देखें तो b के head की तरफ है a की tail से start हो कि ये b के head की तरफ जाता है so यह है vector addition सब vectors normally इसी तरह add हो जाते हैं following head to tail rule for example अगर हमें b plus a find करना है तो यही steps follow करते हुए हम देखते हैं कि b plus a कैसे find होगा b plus a find करने के लिए हम पहले b को draw करेंगे ये हमने cartesian coordinate system draw किया x y अब हम पहले b को draw करेंगे origin से start करके ये हमने b draw किया same direction same length अब a को ऐसे draw करेंगे हैं कि a की tail b के head के साथ join करें ये हमने a draw कर दिया अब हमारा resultant क्या है जो b की tail को a के head से join कर रहा है now this is b plus a b की tail को a के head से join कर रहा है ये इसकी direction b की tail से a के head की तरफ है figure 1 और figure 2 से ये obvious है कि a plus b और b plus a हमेशा same होते हैं same length same direction a plus b is equal to b plus a इसको हम कहते हैं commutative law और vectors इस law को follow करते हैं यनि vector addition commutative है a plus b हमेशा b plus a के equal होगा next concept है subtraction of vectors का यनि अगर आपने एक vector को दूसरे vectors में से subtract करना है आपने b को subtract करना है a में से a minus b so a minus b is same as अगर आप b का negative vector ले और उसको add कर दे a में a minus b ऐसे ही है जैसे आप b का negative vector ले और उसको a में add कर दे for example अगर हमारे पास ये b है तो इसका negative vector ऐसा vector है जिसका same magnitude है और opposite direction है यानि ये अगर b है तो इसका negative vector minus b ये vector है same magnitude opposite direction और अब आप a plus b a minus b कैसे find करेंगे minus b को ये जो हमने अब draw की है minus b को आप add कर देंगे a में same head to tail rule से ठीक है अब हम देखते हैं कि ये जैसे for example हमारा पिछली example में a ये था this is a और a minus b अब क्या होगा कि a plus minus b Cartesian coordinate system draw किया x minus x y minus y ये हमारे पास a है a को हमने draw किया step 1 था representative line of a a की representative line सबसे पहले हमने draw की second step किया है कि draw b such that tail of b coincides with head of a अब हमने क्या करना है कि b जो अब minus b है उसको ऐसे draw करना है कि इसकी tail और a का head coincide करे यहाँ पर आके आपने इस point पर b को draw करें ऐसे same length same direction यह है minus b यह था a और यह है minus b ठीक है और third step क्या था कि जो resultant vector है वो ऐसा vector है जो tail of a और head of b को join करता है सो tail of a और head of b यह vector यह है हमारे पास a minus b या a plus minus b यह हमारा resultant vector है इसको हम कहते हैं subtraction of vector एक vector का negative लेके दूसरे vector में add करते थे हैं जिस vector को आपने एक दूसरे vector से subtract करना है उसका negative लेके पहले vector में add करते हैं last concept जो आज हम देखेंगे वो है multiplication of vector अब एक vector को आप multiply कर सकते हैं या तो एक positive number से या एक negative number से या एक physical quantity से और physical quantity जो हमने बहुत lecture के बिलकुल start में discuss किया था एक scalar हो सकती है या एक vector हो सकती है अब जब आप एक positive number से एक vector को multiply करते हैं for example n एक number है और एक vector है ये तो positive number से multiply करने का मतलब है same direction और n times magnitude for example अगर ये a है ये a था तो 2a क्या होगा एक ऐसा vector जिसका magnitude twice है a से a से दो गुना है ठीक है ये 2a है हमारे पास इसी तरह 3a क्या होगा एक ऐसा vector जिसका magnitude a से तीन गुना है ये 3a है जब हम एक negative number से multiply करते हैं एको तो क्या होता है n times magnitude और opposite direction जैसे ये vector जो है ये minus 3a है इसी तरह ये vector जो है ये minus 2a है double magnitude और opposite direction जब हम physical quantity से multiply करते हैं एक vector को तो हमारे पास result में एक और physical quantity बन जाती है इसको हम detail में अगले lectures में देखेंगे